फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कोई भी जो एलिमेंट होता है, कोई भी तत्व होता है आवर्त सारणी का, उस पर जो चार्ज आता है, जैसे हाइड्रोजन पर आपका Positive charge आता है या ऑक्सीजन पर आपका Negetive charge आता है, तो ये क्यों आते हैं और कैसे आते हैं। तो इसे जानने के पहले सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि कोई भी जो एलिमेंट होता है उसमें तीन चीज़ें होती है, एक इलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन। तो यहाँ पर हमको न्यूट्रॉन का कोई काम नहीं है, हमको सिर्फ पता होना चाहिए इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इलेक्ट्रॉन जो संख्या होती है वो होती है प्रोटॉन्स के बराबर, यानी इलेक्ट्रॉन की संख्या इक्वल टू प्रोटॉन की संख्या, और इस पर होता है Negetive charge और इस पर होता है Positive charge. तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, जैसे कि यहाँ पर क्या है हमारा आ, हीलियम है। हीलियम की आ, जो परमाणु संख्या होती है वो कितनी होती है, परमाणु क्रमांक कह लीजिए दो। तो इसका मतलब है कि इसमें इलेक्ट्रॉन भी दो हैं और प्रोटॉन भी यहाँ पर दो हैं, यानी दो ही इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या और दो ही यहाँ पर प्रोटॉनों की संख्या है। तो इस पर दो Negetive charge होते हैं और दो यहाँ पर Positive charge होते हैं। तो ये दोनों आपस में क्या हो जाते हैं, उदासीन हो जाते हैं। तो सिर्फ एच ई पर जब तक किसी से रिएक्शन नहीं करता है कोई भी चार्ज नहीं होता है। ऐसे ही हाइड्रोजन आपने देखा होगा, जब तक किसी के साथ रिएक्शन नहीं करता इस पर कोई चार्ज नहीं होता, और जब किसी के साथ रिएक्शन करता है, कोई यौगिक बनाता तो इस पर Positive charge आ जाता है। जैसे कि एच एफ की अगर मैं बात करूं, यानी कि हाइड्रोजन फ्लोराइड की बात, तो यहाँ पर जो हाइड्रोजन पर चार्ज होता है वो एक Positive और फ्लोरीन पर होता है एक नेगेटिव। वो कैसा होता है, क्योंकि हाइड्रोजन की जो परमाणु संख्या होती है, परमाणु क्रमांक, वो होता है एक। अब जब इसका परमाणु संख्या एक होती है और फ्लोरीन की परमाणु संख्या होती है नौ, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो वन एस टू ही होता है और इसका होता है one S two, two S two, five, यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, क्योंकि इसकी परमाणु संख्या कितनी होती है, नौ होती है। तो one S two, two S two, two P five, तो ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो इसमें दो कोमा पाँच और दो सात, यानी पहले कोष में दो और दूसरे कोष में कितने होते हैं यहाँ पर सात होते हैं। तो यहाँ पर इसको अपना अष्टक पूरा करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है। तो जब ये हाइड्रोजन से रिएक्शन करता है फ्लोरीन, तो चूंकि इसके यहाँ पर सात होते हैं, अंतिम को अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, सात होती है। तो इसे एक पूरा करने के लिए, यानी अपना अष्टक पूरा करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है, और इसके पास यहाँ पर एक ही होता है। तो ये एक क्या होता है, इसको दे देता है, यानी जब ये बॉन्ड बनाते हैं, जब ये क्या बनाते हैं, हाइड्रोजन फ्लोराइड बनाते हैं। तो यहाँ पर हाइड्रोजन के पास मैंने आपको बताया इलेक्ट्रॉनों की संख्या और प्रोटॉनों की संख्या क्या होती है, बराबर होती है। तो यहाँ पर एक Positive charge था और एक नेगेटिव, अभी तक ये क्या था, उदासीन था। इसके पास नो ही Positive थे और नो ही नेगेटिव थे, ये भी क्या था, यानी इससे रिएक्शन नहीं करने के बाद उदासीन था। जब ये रिएक्शन कर लेता है तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन इधर चला जाता है, यानी अब मैं कह सकता हूँ कि हाइड्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पर जो नेगेटिव थे वो कितने बचे, जीरो, सिर्फ एक Positive charge बचा। और यहाँ पर जो फ्लोरीन पर थे नौ यहाँ पर Positive थे और एक जो Negetive Charge था, यानी जो एक इलेक्ट्रॉन था वो इधर आ गया, तो यहाँ पर नेगेटिव कितने हो गए, दस हो गए। तो अब देखिए नौ से नौ तो उदासीन हो जाते, एक ही बचता है, वो क्या बचता है, नेगेटिव, तो वो यहाँ पर शो हो जाता है। और हाइड्रोजन पर क्योंकि नेगेटिव तो यहाँ पर जीरो हो चुके, Positive बचता है तो वो यहाँ पर शो हो जाता है। पहले इन पर सिर्फ हाइड्रोजन फ्लोरीन क्यों थे, क्योंकि इन्होंने रिएक्शन नहीं की थी, इसने अपना इलेक्ट्रॉन नहीं त्यागा था और इसने कोई इलेक्ट्रॉन ग्रहण नहीं किया था, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने के बाद इसके बाद कितने हो गए, दस क्या हो गए यहाँ पर Negetive Charge, और नौ सिर्फ Positive, तो नौ नौ को ही उदासीन कर सकते हैं, एक दसवां बच जाता तो वो ऊपर शो हो जाता है। और जो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के पास कितने थे, आ, एक इलेक्ट्रॉन था यानी एक Negetive Charge था और एक positive charge था, तो नेगेटिव त्यागने के बाद इसके पास सिर्फ एक क्या बचता है, positive charge ही बचता है। एक बहुत कॉमन सा आपको उदाहरण बताता हूँ, यहाँ पर है एच टू ओ यानी कि जल, जल कहते हैं वाटर। तो इसमें क्या होता है, हाइड्रोजन को मैंने आपको बताया सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन होता है, यहाँ पर दो हाइड्रोजन है। तो ये जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन की जो परमाणु संख्या होती है वो कितनी होती है, आठ होती है। और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की अगर मैं बात करूँ, one S two, two S two यानी कि टू पी फोर यानी कि टू कोमा सिक्स, यानी इसे अपना अष्टक पूरा करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, दो चाहिए होते हैं। तो इसलिए ऑक्सीजन के साथ हमेशा दो हाइड्रोजन आते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन के पास जो होता है सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन होता है जिसे वो त्याग सकता है, क्योंकि इसकी परमाणु संख्या सिर्फ एक होती है। तो यहाँ पर दो हाइड्रोजन मिलकर यानी इस तरह से एक ही इससे लेता और एक इससे लेता, तो पूरा अपना अष्टक कंप्लीट कर लेता है। तो जब मैंने आपको बताया यहाँ पर ऑक्सीजन कितनी होती है, देखिए इस पर दो Negetive Charge क्यों आते हैं, मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको, किसी पर तीन भी आते हैं, तो वो क्यों आते हैं, क्योंकि इसने क्या किया, यहाँ पर पहले इसके पास आठ थे, अब ऑक्सीजन के पास पहले आठ थे, इलेक्ट्रॉन भी और प्रोटॉन भी, तो ये क्या था, उदासीन था। उसके बाद यहाँ से एक हाइड्रोजन और एक हाइड्रोजन, यहाँ पर एक Positive था और एक नेगेटिव, एक Positive और एक नेगेटिव था। तो यहाँ से जब ये एक इलेक्ट्रॉन इधर से ग्रहण करता और एक इस वाले हाइड्रोजन से, तो इनके पास तो दोनों के पास सिर्फ क्या बचता है, Positive, और यहाँ पर आठ तो हो रहते हैं Positive और नेगेटिव कितने हो जाते हैं, दस। हाइड्रोजन के पास सिर्फ एक ही Positive बचता है, तो आठ जो Positive है वो आठ नेगेटिव को, यानी आठ जो प्रोटॉन है वो आठ इलेक्ट्रॉन को ही उदासीन कर सकते हैं, बाकी दो इलेक्ट्रॉन ऐसे बच जाते हैं और दो चार्जेस पे यहाँ पर इस तरह से शो हो जाता है। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।